नेलसन होस्पिटल एवं सन्फ्लावर होस्पिटल के सन्युक्त सयोग से विबिन्य आरयोग्य जागरुकताव देश से CME यानी सतत चिकितसा शिक्षन का आयोजन किया गया शुकरवार 24 फिरवरी को शहर के रामदास पेट सेथ होटल सेंटर पॉइंट में इस सतत चिकितसा शिक्षन यानी CME का आयोजन किया गया जहां कई डॉक्टरों सहीत अनिक व्यक्तिगन उपस्तित रहे इस टिकितसा शिक्षन कारिक्रम में मुख्य तौर पर फिजेशियन डॉक्टरों द्वारा पारिवरिक स्वास्त को बहतर बनाए रखने पर जानकरी दी गई वहीं कारिक्रम में मुख्य अनुभवी डॉक्टरों ने खास विशय पर चचा कर लोगों को जागरू किया करिक्रम में डॉक्टर जय देश्मुक ने एथरो क्लोरेटिक रिदैरोग यानी एस सी वीडी में कम धनवत वाले लीप्रो प्रोटीन यानी ल्डील को लक्षित किस तरह किया जाए इस पर मार्ग दिशन किया वहीं डॉक्टर खालित खान ने पारिवारिक विवहार में उच्छ रख्त चाप का दृष्टी कोण के विशय पर लोगों को जागरू किया जबकि डॉक्टर पॉम्पी देवराज ने गहन देख बाल में उच्छ रख्त चाप से ग्रस्त आपात स्थिती के विशय पर जा आप जानते हैं कि बहुत कम उमर में 20-30 साल के उमर में लोगों को हार्ट एक आ रहा है, कई लोग सड़नी डाय हो रहे हैं, सबसे बचने के लिए क्या उपाय कर सकते हैं, कैसे हम ये सड़न काड़ेक्डिक्स प्रिवेंट कर सकते हैं, इसके लिए हम ये छोटा सा CME और्गना आज हम लोग ये एक continued medical education, एक doctors के लिए, जो हमारे society के doctors है, उनके लिए एक educational प्रोग्राम रखा हुआ है, जिसमें hypertension जो की एक बहुत ही common बीमारी है, आज लोगों को, common public को जो हर 10 में से 6 लोगों को ये देखने मिल रहा है, तो जो प्रेशर है, वर्क प्रेशर बुलिए, अनिर्दी डेली प्रेक्टिसेज बुलिए, उससे जो वर्क प्रेशर के कारण और खराब डेली रूटीन के कारण जो बॉडी में उसके दूर प्रभाव बढ़ रहे हैं, उसके वज़र से जो hypertension common भी होता है, उसी के regarding एक continued medical education, doctors के लिए रखा गय है, specially, यहाँ पर डॉक्टर जैदेश्मूग जो हमारे साथ निलसन में अटाइजड हैं, उसके अलावा हमारे physician डॉक्टर करीद खान और डॉक्टर कॉंपी देवराज, आज जितने भी यहाँ doctors लोग आये हुए हैं दूर दूर से, उन सभी को एक detailed brief इस प्रोग्राम के बा आज्याँ, आज आज्याँ आगागाँ, इसके ध्याँ आगाँ, आज्याँ वां सिथेंट ज्याँए हैं, आज एकाटे उसलिएमूग झाटेश्याँ, उसॉटेशन निलसने एकाटेशनु को लिगाँ पर शेठीट क्रें, इस आज पर जो आगाँए हैं, आजोगराएं